की से सिहत के कहीं फाइदे होते यह तो आपको पता ही होगा लेकिन सिहत के साथ साथ ब्यूटी के यह पाँच फाइदे भी आप की से ही पा सकते हैं गी के इन पाँच बहितरीन फाइदों को जानकर आप हैरान हो जाओगे पहला फाइदा एक चमच घी एक चमच पीसी सक्कर एक चोथाई चमच पीसी काली मिर्च तीनों को मिला कर सुबह खाली पेट और रात को सोते समय चाट कर घर्म मिठा धूत पीने से आखों की चोथी बढ़ती है दूसरा फाइदा एक बड़े कटोरे में सो ग्राम सुद्ध देशी घी लेकर इसमें पानी डालकर हलके हाथ से फेट कर पानी फेक देए यह एक बार घी धोना हुआ एसे दस बार पानी से घी को धूकर कटोरे को थोड़ी देर के लिए जुका कर रखी ताकि थोड़ा बहुत पानी बज गया हो तो वह भी निकल जाएगा अब इसमें थोड़ा सा कपूर डालकर मिला दे और चोड़े मूंकी सीसी में भर दे यह की खुजली फोड़े फुंसी आदी चर्म रोग की उत्तम दवा है तीसरा फाइदा रात को सोते समय एक गलास मीठे दूद में एक चमच ही डालकर पीने से सरीर की आलस और दूरबलता दूर होती है नींद गहिरी आती है हड़ी बलवान होती है और सुबह सोज साफ होता है ठंड आने के पहले से ठंड खत्म होने तक यह प्रयोग करने से सरीर में बल पीरिय बढ़ता है और दूबलापन भी दूर होता है अब हम जाने ये दोस्तों चोथा फाइदा की छिलका सहीद पिसा हुआ काला चना और पिसी सक्कर तीनों को समान मात्रा में मिलाकर लड़ू बादो प्रातक हली पेट एक एक लड़ू खोप चबा कर खाते हुए एक लास मीठा गुन गुना दूद घूद घूद करके पीने से इस्त्रियों के प्रदर रोग में आराम होता है पुष्यू को सरीर मोटा ताजा यानि सुडोल बलवान बनता है फाइदा नमबर पांच चनाव ग्यंग 11 किलो मिलाकर पिसवा ले और आटे को चाने बिना ही प्रयोग करे 250 ग्राम आटे में घी का मोयन देकर इसमें कोई भी मनपसंद सब्जी बारिक बारिक काटकर डाले थोड़ा सा नमक अजवाइन और बारिक कटा हुआ प्यास वगेरे डालकर आटा गूत ले इसकी मोटी मोटी रोटी तवे पर ही गुमा गुमा कर पकाए अब इसमें कोचा मार कर गी डाले और गी से तर बतर करके खूब चबा चबा कर गूड या किसी सब्जी के साथ खाए यह बहुत ही स्वादिष्ट और पोष्टिक रोटी हैं जिसकी पोष्टिकता का एक प्रमुक्तत्व सुद्ध की है